तो गाइस, किसी भी atm की मशीन से पैसे कैसे निकाले जाते हैं, सबका एक ही प्रोसीजर होता है। पिछली वीडियो में भी मैं आपको बता चुका हूं ANB की atm की मशीन से कैसे पैसे निकाले जाते हैं। तो आज मैं आपको यहां पर बताता हूं कि SNB की atm की मशीन से कैसे पैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप चैनल को subscribe कर दो और इस वीडियो को like और शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों में, ताकि उनको भी मालूम हो सके कि कैसे पैसे निकाले जाते हैं atm machine से। तो जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि Saudi अरब में SNB की ATM machine आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। तो अब हम यहाँ पर आ चुके हैं SNB की ATM machine पर। तो अब जो नई ATM machine आ रही हैं उनके ऊपर तो टच स्क्रीन का ऑप्शन भी आपको देखने को मिलेगा कि स्क्रीन पे टच करके आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस ATM machine में लेफ्ट और राइट पर बटन्स दिए हुए हैं, तो इन बटन्स की मदद से हम सेलेक्ट करेंगे। तो आपके पास Saudi अरब में किसी भी बैंक का ATM कार्ड हो, आपको अपने ATM कार्ड को इंसर्ट करना है ATM machine में। और जैसा कि मैं यहाँ पर इंसर्ट करूँगा तो उसके बाद यहाँ पर ये स्क्रीन आ जाएगी। अब इसमें यहाँ पर हम अपना पिन नंबर लिखेंगे जो ATM कार्ड का पिन नंबर है, और उसके बराबर में आप देख सकते हैं प्रेस here. तो ये जो बटन है इसको मैं प्रेस कर दूंगा और प्रेस करने के बाद अब हमारे सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Cash Withdrawal का ऑप्शन, बैलेंस इंक्वायरी का ऑप्शन, कैश डिपॉजिट का ऑप्शन, मिनी स्टेटमेंट का ऑप्शन और अदर सर्विस का ऑप्शन भी। तो हमको यहाँ पर कैश निकालना है तो Cash Withdrawal के बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पर आप निकाल सकते हैं पचास रियाल, सौ रियाल, पाँच सौ रियाल, हज़ार रियाल और पाँच हज़ार रियाल भी। तो मैं आपको ये भी इंफॉर्मेशन दे दूँ कि नॉर्मल जो Saudi अरब में लिमिट है कैश निकालने की किसी भी ATM machine से वो है पाँच हज़ार रियाल तक की चौबीस घंटे के अंदर। और उसके बाद अगर आपको पाँच हज़ार से ऊपर अमाउंट निकालनी है तो चौबीस घंटे बाद आप निकाल सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर अपना कैश निकालेंगे। तो यहाँ पर अगर आपको सात सौ आठ सौ रियाल निकालने हो या तेरह सौ जैसा कि रियाल निकालने हो, यानी अदर अमाउंट निकालनी हो, तो यहाँ पर अदर अमाउंट का भी ऑप्शन है। तो इस बटन पर हम क्लिक कर देंगे अदर अमाउंट के बटन पर, तो हमारे सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पर हम अपनी अमाउंट को एंटर कर लेंगे। मैं यहाँ पर पचास रियाल एंटर कर दूंगा और उसके बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंफर्म का ऑप्शन है, तो इस कंफर्म के ऑप्शन वाले बटन पर हम क्लिक कर देंगे। तो इसके बाद यहाँ पर ये प्रोसेस होगा और यहाँ पर सबसे पहले आपका ATM कार्ड बाहर आ जाएगा और उसके बाद जो है आपकी अमाउंट आ जाएगी। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको हमेशा की तरह फिर से ये बात बता दूं कि आपको अपने ATM कार्ड का पिन नंबर या ATM कार्ड का नंबर या किसी भी किस्म की ATM कार्ड की इंफॉर्मेशन किसी भी शख्स को नहीं देनी है, यानी किसी के साथ भी आप अपनी ATM कार्ड की या अपने बैंक अकाउंट की इंफॉर्मेशन शेयर नहीं किया करें। तो एक बात और मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं कि जब भी आप शॉपिंग करने जाते हैं शॉप पर, तो आपको अपने ATM कार्ड से ही शॉपिंग करनी चाहिए, यानी कि ATM कार्ड को देकर पैसे कटवाने चाहिए। और अगर आप Saudi अरब में पैसे भेजने के लिए किसी बैंक जाते हैं तो वहाँ पर भी आप अपने ATM कार्ड को ही यूज़ किया करें। तो यहाँ पर कहने का मकसद ये है कि कैश अपने ज़रूरत के मुताबिक निकाला करें अपने ATM machine से, और आपको अगर शॉपिंग करनी है और जो भी काम करना है वो अपने ATM कार्ड को यूज़ करके आप कर सकते हैं। और अगर जिन लोगों ने चैनल को subscribe नहीं किया है तो भाई अभी जाओ चैनल को subscribe कर लो, क्योंकि मैं ऐसी न्यूज़ और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ इस चैनल के ऊपर। और इस वीडियो को like ज़रूर मार देना यार।